नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज देखिए हमने यहाँ पर जो तीस पचपन का बोर्ड है उसके अंदर बावन सौ Transistor को ऐड करा है। और बावन सौ Transistor को ऐड देखिए किस लिए करा है और इसका फ़ायदा क्या है। देखिए हमारे पास जो तीस पचपन Transistor होता है उसका जो है हमें हीट सिंक नहीं मिलती जल्दी से, क्योंकि उसका जो हीट सिंक है वो अलग तरीके का है, तो वो हमें जल्दी से मिलता नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम अगर बावन सौ Transistor को लगाते हैं तो यहाँ पर हमारे सारे Transistor एकदम हीट सिंक के साथ भी लग जाते हैं। और दूसरा जो है इसकी बेस कलेक्टर ई मीटर, इसके पॉइंट बिल्कुल सीधे सीधे हैं, इसमें हमें कुछ भी चेंजिंग नहीं करना। सिर्फ यहाँ पर यहाँ पर मैंने जो हमारी ड्रिल मशीन होती है, जो हमारी पीसीबी वाली, उसको मैंने यहाँ पर सुराख कर दी है। और सुराख करने के बाद जो है हमारा जो ये हमारे Transistor है सीधे सीधे आ गए हैं। तो यहाँ पर बिल्कुल हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। Transistor भी हमारे देखिए एकदम सीधे लगे हैं। और वहाँ पर अगर तीस पचपन जो Transistor होता है तो उसमें क्या दिक्कत आती है कि हमें वहाँ पर बेस कलेक्टर ई मीटर देखना पड़ता है, लेकिन वहाँ पर किसी किसी भाई को वो चीज़ पता नहीं है कि बेस कलेक्टर ई मीटर किस तरीके से देखेंगे। लेकिन अगर आप ये वाला Transistor लगाते हैं तो यहाँ पर आप हीट सिंक भी कोई सा भी लगा सकते हैं, क्योंकि तीस पचपन के अंदर आपको हीट सिंक वही लगाना पड़ेगा जो उसके साथ आता है। और यहाँ पर अगर ये हीट सिंक ये वाला Transistor यूज करेंगे बावन सौ वाला, तो यहाँ पर हीट सिंक तो आप कोई सा भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये Transistor जो है सारे ही हीट सिंक पे लग जाते हैं। और इसके ना ही आपको बेस कलेक्टर ई मीटर देखने पड़ेंगे, वो भी आपके सीधे सीधे ही आ जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए इस बोर्ड को हमने कंप्लीट कर दिया पूरा। और पूरा कंप्लीट करने के बाद इसकी जो है मैं अगली वीडियो जो है टेस्टिंग की लेके आऊँगा, टेस्टिंग की वीडियो। और देखिए जब हमने हीट्स की हीट सिंक इसका पीछे से जो कसा हुआ है यहाँ से, तो कुछ कंपोनेंट जो है वो हीट सिंक के पास आ रहे थे। यहाँ पर जैसे कि दो, दो हमारी जो रजिस्टेंस है वो आ रही थी और एक जम्फर आ रहा था, तो मैंने नीचे की साइड में कर दिया है वो जो हीट सिंक पे टच नहीं होगा। यहाँ पर देखिए दो आईसी, दो रजिस्टेंस और एक जम्फर लगा दिया। और जहाँ पर हमारा स्क्रू कसने पे शॉर्टिंग था वहाँ पर हमने एक वार्सल लगा दिया। ये फाइबर वार्सल है, ये देखिए एक फाइबर वार्सल यहाँ है, एक यहाँ है। तो इससे जो है अब देखिए हमारा बोर्ड भी अच्छा लग रहा है और जो हमारा जो साउंड क्वालिटी है वो भी थोड़ा सा इंक्रीज़ होगा। और दूसरा है कि हीटिंग भी कम होगा इस Transistor के अंदर। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि अभी आगे भी मैं आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। और अगले वीडियो में इसकी दोस्तों हम टेस्टिंग करेंगे कि इसका जो साउंड है वो किस तरीके से है और इसकी जो पूरी वायरिंग है वो किस तरीके से है। तो दोस्तों वीडियो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।